हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ही चैनल Cric11 Prediction में। तो गाइज आज की वीडियो में हम लोग कवर करने वाले हैं Asian men's T twenty emerging cup, जो कि मुकाबला खेला जाएगा India A versus United Arab Emirates के बीच में है। ये मुकाबला आप लोगों को 21 अक्टूबर मतलब आज ही शाम 7 बजे अपने भारत टाइम अनुसार होता हुआ दिख जाएगा। अब देखो, आपको मालूम होना चाहिए कि यूएई की ये प्रॉपर टीम खेल रही है, लेकिन इंडिया की ये ए टीम खेल रही है। लेकिन वो क्रिकेट में कहावत है ना, क्रिकेट में क्या यार कहीं भी कहावत है ना कि लेटा हुआ हाथी भी फुदकते हुए खरगोश से ज़्यादा बड़ा होता है। तो कहने का सेंस ये है कि यूनाइटेड अरब एमिरेट की टीम अपने फुल स्ट्रेंथ के साथ ज़रूर खेल रही है, लेकिन भी, आ, लेकिन फिर भी अगर ऑन पेपर भी बात किया जाए, ऑन पिच भी बात किया जाए, तो इंडिया की टीम काफ़ी मजबूत टीम होने वाली है, ठीक है। क्योंकि इंडिया के भी भले से मेन प्लेयर्स नहीं है यार, लेकिन कुछ भी हैं, आईपीएल के हीरोज़ यहाँ पे खेलने वाले हैं। तो वीडियो हमेशा की तरह काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, ताकि जो भी चीज़ें मैं आपको वीडियो में बताऊंगा आप लोग ध्यान से सुनिएगा। आप लोग भी एक बहुत ही बेहतरीन टीम बना सकते हो। ग्रैंड लीग अगर विन करना चाहते हो, ये देखोगे ग्रैंड लीग लगी हुई है, जहाँ पे मुझे उनतीस रुपये में मिल रही है, आपको उनचास रुपये में मिल रही होगी, जहाँ पे फर्स्ट प्राइस साढ़े तीन लाख रुपये का है। बाकी डिस्काउंट एंट्री कैसे मिलती है, आप लोग चाहो तो वो प्लेलिस्ट देख सकते हो, मेरे चैनल पर पड़ी होगी। बाकी चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये जो मैच खेला जाएगा 21 अक्टूबर 7 बजे शाम को आप लोगों को यूएई में अल एमिरेट के ग्राउंड पे होता हुआ दिख जाएगा। बाकी देखो, सबसे पहले बात करते हैं इंडिया टीम, जो कि पाकिस्तान टीम को पिछले मैच में हरा के आ रही है। भाई किसी भी लेवल पे हम लोग खेलते हैं, पाकिस्तान हम लोगों से तो भाई जीतने से रहा, चाहे वो लेजेंड क्रिकेट हो जाए, इमर्जिंग क्रिकेट हो जाए, अंडर 19 की हो जाए, बाकी कोई सा भी हो जाए, ठीक है। तो हम लोग तोड़ ताड़ के आ रहे हैं पिछले मैच में अपने पड़ोसी मुल्क को। बाकी देखो इंडिया की तरफ से क्या कुछ पॉसिबल प्लेइंग 11 हो सकती है विथ रिसेंट फॉर्म। तो अभिषेक शर्मा के साथ प्रभ सिंह सिमरन ओपन करते हुए दिख गए थे। 35 का स्कोर शर्मा ने किया था, बॉलिंग से कोई विकेट मिला नहीं था। सिमरन के 36 रन थे, बाकी तिलक वर्मा के 44 रन थे, बॉलिंग इन्होंने भी डाली थी 3 ओवर की। निहाल वधेरा के 25 रन थे, आयुष बडोनी 2 रन, रमनदीप सिंह के 17 रन थे, निशांत सिंधु 6 रन बॉलिंग से 2 विकेट, 2 ओवर की बॉलिंग इन्होंने की थी। अंशुअल कंबोज 3 विकेट उन्होंने निकाला था 4 ओवर के स्पेल में। राहुल चहर का देखो ओवर कटा था, मात्र एक ही ओवर की बॉलिंग किए थे, ये कोई विकेट मिला नहीं था। रसिक सलाम 4 ओवर का कंप्लीट स्पेल किए थे, 2 विकेट इनको मिला था। बाकी वैभव अरोरा 3 ओवर के बॉलिंग में इनको कोई विकेट मिला नहीं था। तो ये पहले आप लोग पिछले मैच का स्क्रीनशॉट यहाँ से ले लेना। अच्छा देखो, एक चीज़ मैं आपको बताता चलूँ, पिछले मैच में तिलक वर्मा ने 3 ओवर की बॉलिंग ज़रूर की थी, लेकिन आपको एक चीज़ बताता चलूँ, राहुल चाहर प्रॉपर बॉलर हैं, तो हो सकता है आज के मैच में ये 4 ओवर आप लोगों को कंप्लीट बॉलिंग करते हुए दिखें। तो ऐसे में ओवर कटेगा किसका, तो तिलक वर्मा के हाईली चांसेस है कि ओवर कट जाएँ। बाकी अभिषेक शर्मा भी हैं तो ऑलराउंडर खिलाड़ी, लेकिन उतना बॉलिंग नहीं करते हैं। तो फिर यहाँ पे देखिएगा वैभव अरोरा भी आप लोगों को I think आज 4 ओवर कंप्लीट करना चाहिए, निशांत सांधू भी ओवर कर सकते हैं। तो फिर देखो अभिषेक शर्मा और तिलक वर्मा के ओवर कटने के चांसेस है, जिसमें से ज़्यादा चांसेस है तिलक वर्मा के है। बाकी स्क्वाड की डिटेलिंग है, जो कि ये इमर्जिंग कप स्टार्ट होने से पहले प्लेयर्स का कैसा फॉर्म था सब आपके सामने लिखा हुआ है। अभिषेक शर्मा इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, अब तो इंडिया टीम के भी ये प्रॉपर सदस्य हो चुके हैं रोहित शर्मा के संन्यास लेने के बाद।
उत्तराधिकारी इनको चुना गया है। बाकी अब ये देखना पड़ेगा आने वाले पिछले चार पाँच सालों में क्या ये कुछ उनके लेवल का कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। बाकी सारे खिलाड़ियों का डेटा आपके सामने। रसिक सलाम देखिएगा, दो दो बार तीन विकेट भी निकाल के आ रहे हैं। प्रभ सिमरन का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है रिसेंटली। तिलक वर्मा का भी फॉर्म बहुत ज़बरदस्त है। बाकी निहाल वडेरा का भी फॉर्म देख ही सकते हो। अब जो यूएई की टीम है वो अपनी फुल स्ट्रेंथ के साथ खेल रही है। यूएई की मेन टीम खेल रही है, लेकिन इंडिया की ये आप लोग सी या डी कैटेगरी की टीम मान के चल सकते हो, ठीक है। अब रिसेंटली अगर बात किया जाए तो ये लोग भी अपना पिछला मुकाबला ओमान के अगेंस्ट विन करके ही आ रहे हैं। जहां पे खिलाड़ियों की बात किया जाए तो मयांक कुमार के साथ तनिष सूरी ओपन किए थे। कुमार ने सोलह किया था, सूरी के तैंतीस रन थे, स्क्रीनशॉट लेना। विंसु सुमा कुमारन के पंद्रह रन थे, राहुल चोपड़ा के खाता तक नहीं खुला था, सईद हैदर के चौवालीस not out थे। बासिल हमीद इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, उन्नीस रन बॉलिंग से खैर कोई विकेट मिला नहीं था। नीलास केसवान उन्नीस रन बॉलिंग से एक विकेट। संचित शर्मा एक ओवर की बॉलिंग में कोई विकेट नहीं मिला था। बैटिंग क्रम काफ़ी नीचे है, लेकिन ये प्रॉपर बॉलर हैं। ओवर कटा था भले पिछले मैच में, आज हो सकता ओवर डालें। मोहम्मद फारूक की बात करते हैं, चार ओवर के स्पेल में तीन विकेट मिला था। जवादुल्ला ने भी ज़बरदस्त बॉलिंग की थी, चार ओवर के स्पेल में तीन विकेट इनको मिला था। उमेद सैफी रहमान चार ओवर की बॉलिंग में एक विकेट इनको मिला था। तो आप यहां से इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो, स्क्वाड की डिटेलिंग देख सकते हो। बासिल हमीद बहुत ज़बरदस्त इनका फॉर्म देखने को मिल रहा है। आ, मोहम्मद फारूक का भी फॉर्म अच्छा खासा है, जवादुल्ला का बहुत लाजवाब फॉर्म है। बाकी यहाँ से देखो, एक खिलाड़ी के बारे में मैं स्पेशली कहना चाहूँगा, ध्रुव परसार इसका नाम है। अगर ये बंदा खेलता है ना तो इनके ऊपर थोड़ा सा आप लोगों को ज़्यादा फोकस करना है, बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है। बाकी देखो संचित शर्मा का फॉर्म अच्छा है, ओडीआई में रिसेंटली इन्होंने अच्छा परफॉर्मेंस किया है, आप देख सकते हो। बाकी इसी प्रकार जो सामने से यूएई की टीम है, आप इनका भी डेटा देख ही सकते हो। अब देखो हेड टू हेड में इंडिया ए और यूएई की टीम ने कभी आपस में कोई मैच खेला नहीं है। अब पिच रिपोर्ट की बात करते हैं, अल इमरीट का ये ग्राउंड रहने वाला है जो कि यूएई टीम का होम ग्राउंड रहने वाला है। मैं पहले भी आप लोगों को यही चीज़ कह रहा हूँ कि यूएई की टीम अपने फुल स्ट्रेंथ के साथ अपने होम ग्राउंड पे खेलने वाली है, लेकिन इंडिया की ये बी सी और डी कैटेगरी की टीम खेलने वाली है। तो यूएई की टीम को हल्के में मत लेना भाई, कहीं ना कहीं सरप्राइज कर सकती है इंडिया वालों को। अब देखो अगर इस पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो देखो ये थोड़ा सा डिपेंड इस पे भी करेगा कि कौन सी टीम फर्स्ट बैट बॉल कर रही है। वैसे देखो यूएई का एडवांटेज है, लेकिन इंडिया की टीम वैसे ज़्यादा स्ट्रांग टीम है। अब अगर इस पिच रिपोर्ट की बात की जाए तो देखो बैट्समैन को ये वैसे फेवरेट रहने वाली स्टार्टिंग के ओवर में अगर बैटर अच्छे से पेस और स्विंग खेल लेते हैं तो आप लोगों को अच्छा खासा वो पावर प्ले में भी स्कोर करके देने वाले हैं, क्योंकि पिच से अच्छी खासी बाउंस मिलने वाली है, ठीक है। बाकी स्पिन बॉलर्स भी यहाँ पे गेम में आप लोगों को मिडिल ऑर्डर या फिर मिडिल ओवर या फिर सेकेंड इनिंग में आते हुए दिख जाएंगे। बाकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन है जो कि ऊपर में मैंने आप लोगों को रिसेंट फॉर्म बताया, सेम वही चीज़ है जो कि नीचे में लिखा हुआ, अगर आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी चलिए देखते हैं आज के मैच से रिलेटेड हमारी क्या कुछ फैंटेसी टीम बनकर रेडी हो रही है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं विकेट कीपर सेक्शन से। उम्मीद है कि वीडियो देखकर चीज़ें समझ के आप लोग यहाँ पे आ रहे होगे, तभी जो चीज़ें देखो मैं आपको बताऊंगा समझाऊंगा आप लोग अच्छे से रिलेट कर पाओगे। बाकी देखो छोटा सा काम करना है कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना आप लोगों को telegram चैनल का लिंक देखने को मिलेगा, ठीक है।
लिंक वर्क ना करे तो सिंपली से आप लोग Cric2580 अगर चाहो तो लिख करके सर्च करके भी यहाँ पे ज़रूर आ जाना, क्योंकि टॉस के बाद की जो भी फर्दर अपडेट फाइनल टीम है आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ मेरे telegram चैनल पर ही पता चल पाएगा। बाकी हाँ, एक चीज़ आप लोग याद से कर लेना कि इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ना Choice 11 और Boom11 एप्लीकेशन का लिंक है, जहाँ पे आप लोगों को थर्टी परसेंट का टीडीएस वगैरह पे नहीं करना पड़ेगा। ज़बरदस्त एप्लीकेशन है, ज़रूर साइन अप कर लेना। तो स्टार्ट करते हैं देखो विकेट कीपर सेक्शन से। ओवरऑल जैसे मैंने कहा कि इंडिया की टीम वैसे इंपॉर्टेंट, मतलब ज़्यादा खिलाड़ी अपने भारत में ही हैं, मतलब भारतीय टीम से ही हैं, इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो प्रभ सिमरन सिंह को ट्राई कर रहा हूँ, बाकी सूरी हैदर को जीएल में ही आप लोग लेना। बाकी देखो यूएई की टीम कहीं ना कहीं शॉकिंग कर सकती है, because इन लोगों का होम एडवांटेज है, प्लस इनकी फुल स्ट्रेंथ वाली टीम है। बाकी देखो बैटिंग से तिलक वर्मा, देखो अगेन बॉलिंग करेंगे नहीं करेंगे श्योरिटी नहीं है, लेकिन टॉप ऑर्डर के बैटर हैं, इंपॉर्टेंट बैटर हैं, लेके चलिए। निहाल वदेरा टॉप फोर में बैटिंग कर रहे हैं, वैसे दोनों पारी में मैं कहूँगा स्पेशल है, लेकिन फर्स्ट इनिंग के बैट में ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आर सिंह को आप लोग फर्स्ट इनिंग के बैट में जीएल में ही ट्राई करना। बाकी आयुष बदोनी को भी जीएल में अगर इंडिया की टीम फर्स्ट बैट करे तभी लेना। बाकी यूएई के खिलाड़ी को किसी भी इनिंग में आप ले सकते हो। ऑलराउंडर से देखो अभिषेक शर्मा इंपॉर्टेंट है, ये अगेन देखो ओवर इनका हो सकता है कट जाए, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। मतलब ये खुद ही कप्तान है, शायद पूरी ओवर की ये बॉलिंग ना करें। राहुल चाहर पिछले मैच में भले ओवर कटा था, लेकिन आज वो अपना स्पेल कंप्लीट करने चाहिए। बाकी एन सिंधु को लेकर चल रहा हूँ, इनका भी ओवर कटा था, लेकिन I think ये भी अपना स्पेल कंप्लीट करने चाहिए। बाकी देखो बासिल हमीद को मैंने लिया है, एन केसवानी का विकल्प है, लेकिन बासिल हमीद ये टूर्नामेंट स्टार्ट होने से पहले भी बहुत अच्छा फॉर्म था। बाकी ओवरऑल ये यूएई के बहुत इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं। अब बॉलिंग सेक्शन से बात किया जाए तो जवादुल्ला को मैं दोनों पारी में इंपॉर्टेंट समझूंगा, लेकिन ज़्यादा ये फर्स्ट इनिंग के बॉल में इंपॉर्टेंट because death में बॉलिंग करके दे सकते हैं। अब उसके बाद से इंडिया की ये जो चार प्रॉपर बॉलर हैं, एक कंबोज, रसिक सलाम, राहुल चाहर और वैभव अरोरा, इन चारों को लेकर चलूँगा। उम्मीद है कि ओवर नहीं करना चाहिए। राहुल चाहर देखो चार ओवर फेंकने वाले बॉलर हैं, मुझे खुद भी समझ नहीं आया कि इनका ओवर क्यों कटा था। मैं लाइव मैच वगैरह तो देख नहीं पा रहा हूँ, अगर इनको इंजरी वगैरह हुई होगी तो फिर तो बात की बात है। आप ज़रूर कमेंट करना जो लोग लाइव मैच देख रहे हैं, अदरवाइज़ ये चार ओवर कंप्लीट करने चाहिए, ठीक है। तो फिर ओवर कटेगा किसका, तो भैया तिलक वर्मा, पहले इनका ओवर कटेगा, फिर बाद में अभिषेक शर्मा का भी ओवर कट सकता है, ठीक है। अब सीवीसी की बात की जाए तो अभिषेक शर्मा अभी इंडियन टीम के भी इंपॉर्टेंट मेंबर हैं, तो इन्हीं को कैप्टन करके चलूँगा। वाइस कैप्टनसी के तौर पे देखो तिलक वर्मा के साथ मैं जा रहा हूं, लेकिन प्रभ सिमरन सिंह जो कि विकेट कीपरिंग भी करेंगे, ज़्यादा बेनिफिशियल साबित हो सकते हैं। Tilak Varma as a batter ही उम्मीद रखना, बॉलिंग का कोई ज़्यादा श्योरिटी नहीं है, इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है। जवादुल्ला जो लोग रिस्क लेना चाहते हैं फर्स्ट इनिंग के बॉल में वीसी कर सकते हैं। बाकी इंडिया के ये सारे खिलाड़ी इंपॉर्टेंट हैं और I think ये सब आज अपने ओवर कंप्लीट करने चाहिए।
तो फिलहाल देखो कुछ इस प्रकार की टीम बन के रेडी हो रही है, जहां पे मैं आप लोगों को दिखाता चलूँ। कैप्टेंसी मैंने दी अभिषेक शर्मा को, वाइस कैप्टेंसी मैंने तिलक वर्मा को दी हुई है। बाकी इंडिया के आज जितने भी बॉलर हैं, मेरा मानना है कि सारे इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, आप अपनी टीम में ज़रूर कवर कर लीजिएगा। निहाल वधेरा फर्स्ट इनिंग के बैट में इंपॉर्टेंट है, अदरवाइज जिनको रिस्क लेना है, आयुष बडोनी अगर फर्स्ट इनिंग के बैट में आए तो आप इनको ले लेना। बाकी वीसी चाहो तो पी सिंह को कर सकते हो, बिकॉज इनके पास देखो विकेट कीपरिंग का एडवांटेज है, विकेट कीपरिंग तो कंफर्म यही करेंगे, लेकिन तिलक वर्मा बॉलिंग करेंगे नहीं करेंगे इस चीज़ का कोई श्योरिटी नहीं है। तो थोड़ा सा आप लोगों को होशियारी से स्किल, अगर गेम ऑफ स्किल खेल रहे हो तो गेम ऑफ स्किल को गेम ऑफ स्किल की तरह ही खेलना, ठीक है। ऐसा नहीं कि तुक्के में जो दुनिया कर रही है वो काम मत करना, नहीं तो वीडियो देखने का कोई फ़ायदा नहीं है भाई। मैं ताकि सबको अपना अलग चीज़ मैं समझाता हूँ, आप लोग खुद एक फैंटेसी यार खुद में एक फैंटेसी एक्सपर्ट बनाने की मेरी कोशिश है, तो आप लोग चीज़ें समझा करो, ठीक है। बाकी डिस्क्रिप्शन में लिंक है, telegram पे आ जाना, टॉस के बाद की जो भी अपडेट है मैं बता दूंगा, और दोनों एप्लीकेशन को ज़रूर चेकआउट कर लेना। बाकी मिलते हैं एक और अच्छी वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना, अच्छा सा कमेंट ज़रूर करना वीडियो आपको कैसी लगी। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।